तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं। यहाँ पर एक और स्ट्रेटेजी मैं आप लोगों को आज यहाँ पर सिखाने वाला हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो कि real account of equity king and यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए एक स्ट्रेटेजी बैक टेस्ट कर रहा था। तो आप लोगों को भी फॉरेक्स की जर्नी शुरू करने हैं, कैसे करना है और ये जो पोजीशन लेके मैं कैसे होल्ड कर पा रहा हूँ। यहाँ पर अगर देखोगे तो कितने पॉइंट्स यहाँ पर अभी भी रनिंग है। यहाँ से लेके यहाँ तक अगर मैं नीचे पकड़ूं तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मोटा मोटा 200 पॉइंट तक मैं इजीली होल्ड कर रहा हूँ एंड आराम से मैं कैसे इसको रख पा रहा हूँ। आप भी कैसे जो फॉरेक्स की जर्नी है जो शुरू करना चाहते हैं वो कैसे शुरू कर सकते हैं और कैसे स्ट्रेटेजीज यहाँ पर आप कर, अप्लाई करनी है वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पर सिखा दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक अपनी फॉरेक्स जर्नी शुरू नहीं की है तो मेक श्योर कि लिखो Youtube पे equity king forex, right, and उसके बाद कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे आपको गोल्ड में ट्रेड करना है एंड बहुत सारी जो स्ट्रैटेजीज हैं उसके साथ साथ आप मेरे साथ मेरी जितनी भी स्ट्रैटेजीज है वो कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हैं तो उसका जवाब यहाँ पे दे देते हैं। और बिना विदाउट पैनिक विदाउट पैनिक हम इसको कैसे इजीली होल्ड कर रहे हैं और हमारे टारगेट्स कैसे बड़े होते हैं, जो डर रहता है ना वो मैं आज आपका यहाँ पे खत्म कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो आपका अकाउंट कैसे ओपन करना नहीं होता है तो मैं फॉरेक्स का Telegram का यहाँ पे ग्रुप नीचे यहाँ पे दे दूंगा। तो उसमें क्या करना है, आपको सिर्फ यहाँ पर आना है, how to open account, add and withdraw कैसे करना है एंड बीटीसी में कैसे ट्रेड करना है, गोल्ड में कैसे ट्रेड करना है, ये सारी चीजें तो बता दी है। लेकिन मेरी जो बाकी सारी जो स्ट्रेटेजीज है, देखो ये एक वन ऑफ द स्ट्रेटेजी जो मैं आप लोगों को फ्री में सिखा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको क्या अकाउंट ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, मेरे साथ अगर फ्री लाइफ टाइम आना है जहां पे मेरी सारी स्ट्रेटेजीज आती रहेंगी, तो बस आपको क्या करना है, अकाउंट ओपन करके अपना ये जो आईडी है वो मुझे कहां सेंड कर देना है, Telegram पे at the rate equity king one zero four. तो वहां पे आपको मेरी जो टीम है वो जो स्ट्रेटेजी वाला ग्रुप है उसमें आप लोगों यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। तो अब यही बात है कि ये जो पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी यहाँ पे देख रहे हो मैं इतना ईजिली होल्ड कर पा रहा हूं, क्यों? क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है, वही चीज मैं आज आप लोगों को सिखाने वाला हूं। तो अपनी फॉरेक्स की जर्नी शुरू करो, मैं Account opening link डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो मेक श्योर कि वहां पर जाओ, अकाउंट ओपन करो एंड जर्नी शुरू करो ये स्ट्रेटेजी के साथ। एंड लंबे टारगेट कैसे पकड़ते हैं वो आइए समझ लेते हैं चार्ट्स पे। सबसे पहले आपको बिटकॉइन का चार्ट लगाना है, ठीक है। आप आइदर इधर भी लगा सकते हैं, बाकी ये सारी चीजें तो मैंने समझा रखी है, लेकिन आइदर आप ट्रेडिंग व्यू में भी आ सकते हैं, ठीक है। तो आपने बिटकॉइन के यहाँ पर हम ट्रेडिंग व्यू पे आ गए। टाइम फ्रेम हमें वन डे लगाना है। इंडिकेटर में हमें जाके क्या लिखना है, मैं आप लोगों के लिए वापस से सारी चीजें करके दिखा देता हूँ। इंडिकेटर में आना है, यहाँ पे लिखना है सिंपल मूविंग एवरेज। और जो लोग पहली बार देख रहे हैं मेक श्योर कि आप लोग यहाँ पर लाइक भी कर दें एंड सब्सक्राइब भी कर दें अगर आप लोगों ने। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, मूविंग एवरेज, ठीक है। तो मूविंग एवरेज आएगा सिंपल एक और दो बार, इसको दो बार क्लिक करना है, ठीक है। सिंपल मूविंग एवरेज के बाद आपको यहाँ पे इसकी सेटिंग्स में जाना है। इसकी सेटिंग्स में जाके आपको ये करना है, इसकी जो लेंथ है वो करनी है टेन, ओके। एंड यहाँ पे नीचे भी मेक श्योर कि लेंथ जो है वो दोनों तरफ चेंज कर देना। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, टेन टेन, ठीक है। और नीचे वाले में आपको क्या करना है, इसकी सेटिंग्स में यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ पे करोगे ट्वेंटी और यहाँ पर भी क्या करना है, ट्वेंटी करना है, ओके, ठीक है, इतना समझ में आ गया। तो मेक श्योर अपनी फॉरेक्स की जर्नी समझ में आ गया ना कैसे शुरू करना है। एंड हाँ, यहाँ पे आप देखोगे तो दोनों कलर सेम है, तो मैं एक का जो कलर है वो यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी का जो है वो मैं यहाँ पे कलर चेंज कर देता हूँ। लेट सपोज मैं रेड कर देता हूँ ताकि मेरे लिए क्या है यहाँ पे ईजिली हो जाए, ठीक है। अब तो कैसे लंबे टारगेट्स होल्ड करते हैं, अभी भी यहाँ पे देखोगे तो मेरी जो पोजीशन है वो अभी भी बहुत अच्छे ग्रीन में चल रहे हैं। कट करना चाहूँ तो कभी भी कर देता हूँ, बट ठीक है, मैंने एक आधी क्वांटिटी बुक कर ली जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे आई थिंक अपडेट दिया था, अगर आप लोगों ने यहाँ देखा होगा फाइनली लास्ट में मैंने अभी अपडेट दिया था, ठीक है। तो वो कैसे किया है, बाकी सौ सौ डॉलर, दो सौ दो सौ डॉलर मैं कैसे निकालता रहता हूँ, मैं आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें समझाता रहता हूँ। तो अभी यहाँ पे फटाफट बस अपना वो ग्रुप में जाओ, अकाउंट ओपन करो, कुछ भी डाउट है मेरे से यहाँ पर आके पूछ लो, मैं आप लोगों को जितना हो सकता है उतना बेस्ट आप लोगों को गाइड कर दूंगा, ठीक है। तो बात आ जाते हैं वापस से टेन और ट्वेंटी की स्ट्रेटेजीज पे, ठीक है। टेन ट्वेंटी पे लगा दिया तो ये आपके सामने दो इंडिकेटर आ गए, ठीक है। अब ये दो इंडिकेटर क्या है, कैसे हैं, वो मैं इतना इनडेप्थ में नहीं जाना चाह रहा, लेकिन आप लोगों को मोटा मोटा समझा देता हूँ इसका यूटिलाइजेशन कहाँ पर होता है। अब यहाँ पे चीज समझो कि दो चीजें होती हैं इसमें, एक होता है पॉजिटिव क्रॉसओवर, ठीक है, पॉजिटिव क्रॉस, और एक होता है नेगेटिव क्रॉस, ठीक है। ये होता है पॉजिटिव क्रॉस। क्या होता है, जब भी ये ब्लू लाइन क्या है, टेन डेमा है, टेन, टेन डे मूविंग एवरेज है, तो मतलब ये क्या, ये छोटी लाइन है और ये जो रेड लाइन है वो बड़ी है, तो इसका ये क्या हो गया, ट्वेंटी हो गया। तो मतलब अगर जब टेन और ट्वेंटी यहां पर क्रॉस करता है, मतलब और कैंडल भी ऊपर रहनी चाहिए, मेरी बात याद रखना, इसमें दो से तीन चीजें हैं जो आप लोग ध्यान से समझ लेना, ठीक है। तो इसमें क्या है कि टेन और ट्वेंटी का क्या है, क्रॉस होना चाहिए, टेन और ट्वेंटी का क्रॉस होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या होता है, टेन और अगर ट्वेंटी यहां पर क्रॉस हो रहा है तो ये जो पॉजिटिव जो क्रॉस ओवर है इसको हम क्या कंसिडर करेंगे, इसको हम पॉजिटिव कंसिडर करेंगे। और जहां पर टेन ट्वेंटी का यहां पर उल्टा हो रहा है, मतलब टेन नीचे आ रहा है और ट्वेंटी ऊपर जा रहा है, तो इस पर्टिकुलर जो क्रॉस ओवर को हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, नेगेटिव क्रॉसओवर, ठीक है। आई होप इतना समझ में आ गया। तो हमें हमें क्या ध्यान रखना है कि पॉजिटिव क्रॉसओवर में हमें क्या करना है, बाय करना है, नेगेटिव क्रॉसओवर में हमें क्या करना है, हमें सेल करना है। चलो आई थिंक ये भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसका जो यूटिलाइजेशन अभी भी देखोगे तो जो पोजीशन है मैं कितनी होल्ड कर रहा हूं वो उसका जवाब आप लोगों को यहाँ पे अभी मिल जाएगा थोड़ी सी देर में, ठीक है। अब क्योंकि देखो वीडियो बना रहा हूँ, लाइव रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो फटाफट लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना एंड ग्रुप में आ जाना ताकि आप लोगों को वहां पे जो है हेल्पफुल वहां पर जो स्ट्रेटेजी है वो मिल पाए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको बस ये फाइंड करना है, आपको क्या फाइंड करना है, आपको इसमें क्या अपॉर्चुनिटी ढूंढनी पड़ेगी कि यार मेरी जो अपॉर्चुनिटी है, मेरा जो ट्रेडिंग सेटअप है वो कहां पर बन रहा है, ठीक है। आज एक पार्ट सिखाऊंगा, बाकी सारे पार्ट कहां पर है वो फ्री, जहां पे मेरा प्रीमियम है, जहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट सारी स्ट्रेटेजीज आती है उसमें सिखाऊंगा, वो कैसे ज्वाइन करना है वो मैंने बता दिया। देखो टेन ट्वेंटी के क्रॉस जहां पे भी हुआ तो मतलब ये क्या हो गया, पॉजिटिव क्रॉस हो गया। तो पॉजिटिव क्रॉस में हमें क्या देखना है कि प्राइस यहां पर जो, जो भी कैंडल होगी वो जितना टेन डेमा के पास होगी, ठीक है, इसको टेन डेमा कहते हैं, मतलब टेन डे मूविंग एवरेज के जितने पास होगी हमें वहां पर एंट्री लेनी है। और जब तक नीचे नहीं आ रहा, मतलब क्या समझ में आ रहा है कि जब तक कोई सी भी कैंडल कहां पर एक पर्टिकुलर लाइन के नीचे, मतलब टेन डेमा के नीचे क्लोज ना कर दे तब तक हमें वो चीज एग्जिट नहीं करनी है, राइट। समझ में आया? अब बोलोगे यार इसमें तो कौन से टाइम फ्रेम पे एंट्री ले सकते हैं। आपको क्या है, जो भी टाइम फ्रेम पे पॉजिटिव या नेगेटिव दिख रहा है उस टाइम फ्रेम पे आपको एंट्री करनी है, एंड अगर उसके अपोजिट में जैसे क्लोजिंग आ जाती है तो क्लोज कर देना, मतलब मैं समझा देता हूं, ठीक है। यहां पे बात करेंगे, यहां पे बात करेंगे। अब यहाँ पे क्या हुआ, मैं अभी आप यहाँ पे जैसे मेरी पोजीशन देख रहे थे, अभी थोड़ा सा हल्का सा ऊपर आ रहा है, फिर भी मैं पैनिक क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि यही चीज अब मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ कि ये देखो, जैसे ही प्राइस क्या हुआ, प्राइस क्या हुआ, जैसे ही नीचे आया और मुझे क्या मिला यहाँ पर नेगेटिव क्रॉसओवर। नेगेटिव क्रॉसओवर मतलब क्या हुआ, टेन डे मैक के नीचे ये जो बड़ी पंद्रह मिनट की कैंडल है उसने क्रॉस कर दिया और यहीं पे ही नेगेटिव हो गया, जहां पे इसकी रीटेस्टिंग हो रही है। अगर आप लोगों को थोड़ा सा मैं जूम करके बता दूं, ठीक है, आप लोगों को यहाँ पर मैं जूम करूंगा तो आप यहाँ पे देखो कि इसकी यहाँ पर क्या हुआ, रीटेस्टिंग हो गई। तो जब रीटेस्टिंग हो गई तो यहाँ पर क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, इट्स अ नेगेटिव क्रॉसओवर। तो नेगेटिव के साथ मैं क्या करूंगा, मैं इसको कब तक होल्ड करूंगा, जब तक कोई भी कैंडल, जब ये टेन डेमा भी धीरे धीरे नीचे आएगा, जब तक उसके ऊपर क्लोज ना कर दे। समझ में आ रहा है? यहाँ पे अगर आप देख रहे हो और अच्छे से समझा देता हूं कि जब तक मैं क्लोज कहां, कब तक नहीं करूंगा, जब तक वो इसके ऊपर या कोई भी पार्ट को रिगेन ना कर ले, कोई भी एवरेज के ऊपर ना आ जाए, तब तक मैं वो पोजीशन बुक नहीं करूंगा, और जब तक नीचे है तब तक मैं वहां पर राइड करूंगा। अब इसको थोड़ा सा वन आवर के टाइम फ्रेम पे भी समझा देता हूं कि कैसे करना है। आपको क्या है, बस अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी है कि अपॉर्चुनिटी कहां पर है। अगर क्योंकि देखो ये अपॉर्चुनिटी अगर आप लोगों को मिल गई तो आप लोगों की बल्ले बल्ले है, क्योंकि आप बड़े पॉइंट्स कैसे राइड कर सकते हो मैं वो सिखाऊंगा। अब यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे टेन ट्वेंटी का पॉजिटिव क्रॉसओवर हुआ तो कैंडल यहाँ पर है, तो इतना ऊपर मुझे नहीं लेना, मेरे को कहां पर लेना है कि जहां प्राइस मतलब कैंडल, कैंडल और टेन डेमा जितना पास हो, तो जैसे ही मैं यहां पर एंट्री करूंगा इसके नीचे अगर कोई सी भी कैंडल क्लोज कर गई तो मैं एग्जिट कर जाऊंगा, और जब तक इसके ऊपर है तब तक मैं यहां पे राइड करूंगा। अगर आप यहां से लेके यहां तक भी देखोगे तो यहां पर ये कितना पर्टिकुलर जो पॉइंट है वो कितना होता है, सिर्फ यहां से लेके यहां तक भी देखोगे तो नौ सौ चालीस यहां पे देख सकते हो, नौ सौ चालीस पॉइंट होता है। मतलब समझ में आ रहा है कि आप छोटी सी स्ट्रैटेजी से बस, और उसमें क्या है आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करना है और कुछ भी वहां पर पर्टिकुलरली नहीं करना है। और ठीक है, इसके साथ मैं आप लोगों को धीरे धीरे और भी स्ट्रैटेजी सिखाता रहूंगा। अब बोलोगे यार नेगेटिव देखो, अब ये देखो यहां पर नेगेटिव हुआ, ठीक है, ये, ये वाला, ये वाला पॉइंट आपका नेगेटिव हो गया। अब बोलोगे यार सर यहाँ पे तो इतना नीचे आ गया, अब कैसे? कोई बात नहीं, आपको जहां पर भी प्राइस जितना भी पास में मिले, जितना भी पास में मिले वहां पर हमें क्या करना है, सेल करना है। एंड सेल करने के बाद हमें क्या है, सिर्फ और सिर्फ राइड करना है। मतलब जब तक कोई सी भी कैंडल, मेरी बात समझ लेना, अगर ये टेन डेमा अगर आ रहा है, जब तक कोई सी भी कैंडल इसके ऊपर ना आए तब तक हमें क्या है, बाय नहीं करना, ठीक है। और अगर मान लो मैं इसका कलर चेंज कर देता हूं, और अगर ये ट्वेंटी डेमा है, अगर ट्वेंटी डेमा है, अगर इन दोनों के नीचे अगर कैंडल नीचे है तो मुझे सिर्फ और सिर्फ सेल करना है। अगर कोई सी भी कैंडल इन दोनों के ऊपर है तो मुझे सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, बाय करना है, और इसके नीचे अगर कुछ भी आ जाता है तो मुझे सेल करना है। समझ में आया? तो आई होप थोड़ा बहुत यहाँ पे जितना भी है अच्छे से शायद मैं समझा पाया हूँगा कि यार ठीक है, जहां पर भी ये पॉजिटिव हो रहा है तो कैंडल के पास से हमें एंट्री करनी है और राइड करना है। बस क्या करना है, जब तक नीचे क्लोजिंग ना दे तब तक हमें एग्जिट नहीं करना है। एंड अब इसमें एक और स्ट्रेटेजी यहाँ पे है, थोड़ा बोनस मैं यहाँ पे दे देता हूँ। बोनस क्या है कि अगर कोई सी भी कैंडल टेन डेमा के नीचे यहाँ पर खत्म की, यहाँ पे अगर देख रहे हो जैसे ही यहाँ पे क्लोज की तो यहाँ पर क्या हुआ, मैं यहाँ पे मेरा ट्रेड जो होगा बाय साइड वाला वो तो मेरा क्लोज हो जाएगा, लेकिन टेन डेमा के नीचे जैसे ही आया तो मैं क्या कर सकता हूँ, सेल कर सकता हूँ। और नीचे जो ट्वेंटी डेमा, अगर इन दोनों में गैप ज्यादा है तो उतना मैं क्या कर सकता हूँ, मैं टारगेट यहाँ पर इजीली प्लान कर सकता हूँ, राइट। आई होप uh, समझ में आया होगा। ये जो स्ट्रेटजी है, ये टेन और ट्वेंटी डेमा की जो स्ट्रेटजी है वो आप लोग कोई से भी market में यूज कर सकते हो, बट फॉरेक्स में बहुत ही ब्यूटीफुली वर्क करती है। एंड बाकी आप लोगों को कोई टेंशन लेने की बात नहीं होती। देखो जब तक वो ऊपर नहीं आएगा तब तक कोई टेंशन नहीं है, तब तक नीचे है तो उससे क्या होता है कि हमें जो है यहाँ पर भी देखोगे तो हमें बड़ी रैली, जो बड़ी रैली है ना वो राइड करने मिल जाती है, राइट। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। यहां पर भी देखोगे पॉजिटिव क्रॉसओवर, अगर मैं यहां पर भी एंट्री लूं, अगर इस पर्टिकुलर केसेस की बात करेंगे तो यहां पर मेरा टेन डेमा के पास होना चाहिए। अगर मैं यहां से भी यहां पे बात करूं तो भी 170 180 पॉइंट मुझे मिनिमम यहां पर रेडार पे है। तो मतलब पहले जो मैंने स्ट्रेटेजी बनाई थी वो बिटकॉइन 300 स्ट्रेटेजी थी जहां पे मिनिमम 300 पॉइंट है, और यहां पे आप क्या है ट्रेड जो है वो बड़े यहां पर राइड कर सकते हो। तो ये जो दो स्ट्रेटेजी है उसके साथ आप बहुत आराम से वर्क कर सकते हो। आई होप अगर आप ये यूज करोगे तो आप बहुत सक्सेसफुल रहोगे। तो मेक श्योर वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। एंड हाँ, फॉरेक्स की जर्नी शुरू करना चाह रहे हो तो जस्ट EQUITY KING फॉरेक्स लिखो, नहीं तो ये जो ग्रुप है Telegram का मैं नीचे अपडेट दे दूंगा, वहां पे आओ, बस अपना अकाउंट ओपन करो and let's start your journey. And forex यहाँ पर, फॉरेक्स क्या क्रिप्टो, अगर ये भी नहीं समझ में आ रहा तो लीगल है कि इलीगल है, ये मेरा दूसरा चैनल है, मेरा यहाँ पे वीडियो जाके देखोगे फॉरेक्स लीगल इलीगल जाके फॉरेक्स ट्रेडिंग में विकास करके यहाँ पे जाके चेक करना, आपको सारे डाउट आप लोगों के वहां पे क्लियर हो जाएंगे कि भैया क्या डरने की कोई बात यहाँ पर नहीं है। एंड बस यहाँ पे देखो ये 250 जब तक ऊपर नहीं क्लोज करेगा तब तक हमें बैठे रहना है और तब तक राइड करना है। यहाँ पे देख रहे हो आपके सामने कभी 300 400 तक का प्रॉफिट था, फिर 250 भी आया, लेकिन फिर 350। समझ में आया? तो आई होप ये स्ट्रेटेजी यूज करोगे एंड अपनी फॉरेक्स की जर्नी शुरू करोगे तो एंड मेक श्योर आप धूम मचा दोगे, आग लगा दोगे। एंड इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये स्ट्रेटेजी जो है वो पसंद आई होगी, तो मुझे कमेंट पे बता देना। And let's start forex journey. मेरे साथ शुरू करना चाहते हो तो बस जो लिंक है Account opening link है, उस अकाउंट ओपन करो एंड स्टार्ट करो। Thank you.